Hello dear students, welcome to our channel Prashar Chemistry Classes. जो स्टूडेंट्स क्लास ट्वेल्थ में बोर्ड एग्जाम्स की प्रिपरेशन करने में लगे हुए हैं उन सभी के लिए ये वीडियो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं शेयर करूंगी class 12th Chemistry का 2023 का क्वेश्चन पेपर। 2023 Chemistry में बोर्ड एग्जाम में जो भी questions पूछे गए हैं, short और long questions पूछे गए हैं, वो सभी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। सो स्टूडेंट्स जल्दी से नोट कर लीजिए। ये सभी questions बोर्ड एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए, studies के लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। स्टूडेंट्स एक भी क्वेश्चन मिस ना हो, ध्यान से नोट कर लीजिए। स्टूडेंट्स अच्छा स्कोर करना है बोर्ड एग्जाम में तो आपको ये questions अपनी studies में इंक्लूड करने होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। Question number 1, define fuel cell with an example. What advantages do the fuel cells have over primary and secondary batteries? आपका फ्यूल सेल एग्जाम्पल के साथ बताना है और साथ ही इसकी प्राइमरी और सेकेंडरी बैटरीज की एडवांटेजेस के बारे में भी बताना है। Next question, question number 2, write the IUPAC names of the following. इन दोनों कंपाउंड्स के आपको IUPAC नेम बताने हैं। स्टूडेंट्स IUPAC पर क्वेश्चन ज़रूर ज़रूर आता है एग्जाम में, चाहे आपका class 12th board exam है या फिर नीट एग्जाम है। स्टूडेंट्स आप IUPAC की अच्छे से प्रिपरेशन करें। Next question, question number 3, what is a chelate complex? Give one example. आपको चिलेट कॉम्प्लेक्स बताना है, एग्जाम्पल भी देना है साथ में। Next next question, what are heteroleptic complexes? Give one example. आपको एग्जाम्पल के साथ हेटेरोलेप्टिक कॉम्प्लेक्स के बारे में बताना है। Next question, define pseudo first order reaction with an example. Students pseudo order reaction भी बहुत एग्जाम में पूछी जाती है। Next question, what is the difference between nucleoside and nucleotide? ये भी एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड आपको दोनों ही पता होने चाहिए। Next question, what products would be formed when a nucleotide from DNA containing thymine is hydrolysed? Next question, write the chemical equation involve in the following. Chemical reaction भी एग्जाम में बहुत पूछी जाती है, आपको बताना है कोल्बे रिएक्शन और विलियमसन सिंथेसिस। इसमें जितनी भी आपकी Naming reaction है सभी के सभी आप अच्छे से कर लीजिए, क्योंकि एग्जाम में ज़रूर ज़रूर आती है। Kolbe reaction, Gattermann reaction, Sandmeyer reaction, Williamson synthesis, Friedel Craft reaction, इन सब भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस वीडियो में मैंने मैंने Naming reaction को कैसे याद करना है, कैसे याद रख सकते हैं आप, short and easy method में बता, बताया हुआ है। Next question.
Do the following conversions in not more than two steps. इन दोनों रिएक्शंस के आपको कन्वर्जन बताने हैं। Next question, draw the geometrical isomers of C O E N का whole twice C L two compound. Which geometrical isomers of C O E N का whole twice C L two is not optically active and why. Student isomers पे भी क्वेश्चन आता ही आता है एग्जाम में, आप इस टॉपिक को बिल्कुल भी स्किप ना करें। आइसोमर्स आप किसी भी कंपाउंड को कैसे फाइंड कर सकते हैं, इस पर भी मैंने एक शॉर्ट एंड ईजी मेथड का वीडियो बनाया हुआ है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये आपका क्लास ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है और नीट के प्रिपरेशन कर रहे हैं उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Next question, write the hybridization and magnetic behaviour of C O F six. ये कंपाउंड का आपको बताना है Hybridization और मैग्नेटिक बिहेवियर। स्टूडेंट Hybridization पे भी क्वेश्चन आता ही आता है, इस पर भी मैंने एक शॉर्ट वीडियो बनाया हुआ है कि आप किस तरीके से किसी भी कंपाउंड का Hybridization फाइंड कर सकते हैं। Next question, what happens when. इस टाइप्स के भी क्वेश्चंस एग्जाम में आते ही आते हैं। कोई भी रिएक्शन दे दी जाएगी और फाइनल प्रोडक्ट आपको बताना होगा। इसमें भी आपकी तीन रिएक्शंस पूछी गई हैं। फर्स्ट है anisole is treated with C H three C L या फिर anhydrous A L C L three के साथ, तो फाइनल प्रोडक्ट क्या बनेगा ये आपको बताना है। सेकेंड ही है इसका part, phenol is oxidised with N A two C R two O seven या फिर एच प्लस आयन, सो इसका फाइनल प्रोडक्ट क्या बनेगा। थर्ड है इसका सी एच थ्री का whole thrice C O H is heated with C O, यानी कि 573 केल्विन के टेम्परेचर के साथ हीट करेंगे कॉपर को तो क्या प्रोडक्ट बनेगा इसमें ये आपको बताना है। इस तरह की केमिकल रिएक्शंस एग्जाम में पूछी ज़रूर जाती हैं। Next question, define the following as related to carbohydrate. First है एनोमर्स, सेकंड है glycoside linkage. Next question, write the main product in the following. अब इस, इस क्वेश्चन में भी आपको फाइनल प्रोडक्ट बताना है। दो रिएक्शंस दी हुई हैं, फाइनल प्रोडक्ट क्या बनेगा इस पर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, उसमें आप देख सकते हैं कि क्या फाइनल प्रोडक्ट बनेगा इसका। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Next question, write the reaction involve in the following. First है कार्बिल एमाइन टेस्ट और सेकंड है गैब्रियल थैलामाइड सिंथेसिस। ये भी एग्जाम में ज़रूर ज़रूर पूछा जाता है, आप इसको अच्छे से करें। Next question, why aniline does not undergo Friedel Craft reaction. इसमें फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन पे भी क्वेश्चन पूछा ही जाता है आपका, ये ट्वेंटी, 2023 में भी पूछा जा चुका है। इस तरह आपको सारी की सारी Naming reactions अच्छे से याद होनी चाहिए। Next question, arrange the following in increasing order of their boiling point. नीचे दिए गए जो कंपाउंड है, ये तीन कंपाउंड दिए गए हैं, इनको आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में शो करना है जिसमें कि बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हो रहा हो। आपके कंपाउंड है C two H five O H है, C two H five N S two है, सी टू एच फाइव का होल थ्राइस एन है, तो इनको आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना है।
आई होप स्टूडेंट्स आपने सारे questions अच्छी तरह नोट कर लिए होंगे। आपको पेपर का पैटर्न समझ में आ गया होगा कि किस तरह के questions एग्जाम में पूछे जाते हैं। आई होप स्टूडेंट्स वीडियो आपको बोर्ड एग्जाम सपोर्टिव लगी होगी। आपकी बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन में ये questions बहुत बहुत सपोर्ट करेंगे और आप अच्छे से अच्छा स्कोर कर लेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट्स करना ना भूलें।